नमस्कार, एक बार पुनः हाजिर हूँ मैं एक नई पाम की वीडियो के साथ आपके ही अपने चैनल GO vlogs पे। दोस्तों, अगर हम हथेली को देखते हैं तो सबसे पहले आपकी भी निश्चित ही जो नज़र है हथेली की अनगिनत गौण रेखाओं पे पड़ रही होगी और निश्चित ही ये प्रैक्टिकल रूप से भी देखिएगा आप, यदि आपकी हथेली में अनगिनत सूक्ष्म रेखाएं जो है दिखाई देती है तो आपका जीवन संघर्ष से ही नहीं उलझनों और परेशानियों से भी घिरा होता है। चाहे आपके जीवन में कितना भी पैसा आ जाए, कितने भी लग्जरियस आ जाए, कुछ भी आ जाए, लेकिन जीवन में वो खुशियाँ नहीं मिल पाती है जिन खुशियों के लिए व्यक्ति अपने जीवन को यापन करता है या जिसकी चाह के लिए व्यक्ति मेहनत करता है। और जैसे जैसे ये रेखाएं अनगिनत रूप में गाढ़ी होती जाएं या बहुत सारी मात्रा में अपनी जड़ें जमा लें, उतने ज़्यादा देर तक व्यक्ति का जीवन जो है संघर्षमय रहता है। जिस तरह की रेखाएं हैं उस तरह की रेखाएं, अगर इन रेखाओं का मैं उपाय भी दूंगा, कम से कम ढाई से तीन साल का समय ये लेंगी और तब जाके आ, आपको कुछ ना कुछ राहत मिलने की उम्मीद यहाँ पे दिखाई दे रही है। देखिएगा, यदि हमारी हथेली में इस तरह से अनगिनत रेखाएं आ जाएं तो सबसे पहले ये व्यक्ति के जीवन में, चाहे वो महिला है चाहे ये पुरुष है, आप महिला हैं और आपका वैसे बाएं हाथ का अध्ययन करना चाहिए, लेकिन यहाँ पे मैंने आपके राइट हैंड को लिया है और मैंने सबसे पहले बड़ा गौर से देखा है आपके राइट हैंड में और आपके लेफ्ट हैंड में कोई बड़ा अंतर यहाँ पे नहीं दिखाई दे रहा था और राइट हैंड की जो पिक्चर है वो बड़ी साफ दिखाई दे रही थी, इसलिए मैंने राइट हैंड लिया। थोड़ी बहुत जो ऊपर नीचे चीज़ें हैं उनको मैं इसी वीडियो में जो है उस हाथ को भी मिला के दिखा दूंगा। वैसे मैंने उसका पूरा रूप से जो है अध्ययन कर लिया है और इस हथेली का वीडियो के माध्यम से उस अध्ययन को आपको कहने जा रहा हूँ। देखिएगा, हथेली में अगर इस तरह से छोटी छोटी गौण रेखाएं आ जाए तो व्यक्ति के जीवन में संघर्ष को बढ़ाती है, मानसिक परेशानी को बढ़ाती है। बहुत ज़्यादा मेहनत, बहुत ज़्यादा परेशानियों के बाद भी व्यक्ति के जीवन में अभाव की स्थिति रहती है और जीवन में जो डेवलपमेंट होनी चाहिए थी, जो प्रगति होनी चाहिए थी, तीव्र गति से ये रेखाएं वार करती हैं और व्यक्ति को कहीं ना कहीं जो है निर्धनता की ओर ले जाती हुई ऐसी रेखाएं दिखाई देती है, क्योंकि हथेली में रेखाओं का जाल होना अशुभ माना जाता है हस्तरेखाज्योतिष के अनुसार।
दूसरी यहाँ पे मेन चीज़ देखिएगा, हमारा जो शुक्र का पर्वत होता है वो होता है हमारे सुख का पर्वत। सुख हम इसी से देखते हैं, चाहे दाम्पत्य सुख हो, चाहे आपका पारिवारिक सुख हो, चाहे आपका सामाजिक सुख हो, शारीरिक सुख हो या मानसिक सुख हो, इसी से देखा जाता है। अगर इसमें इस तरह से अनगिनत रेखाओं से जालनुमा, जिसको ग्रिल कहते हैं, इस तरह से बनता है तो ये दिखाता है, ये दर्शाता है कि व्यक्ति के अंदर, चाहे वो महिला है या पुरुष है, दाम्पत्य जीवन के सुख को लेकर तीव्र इच्छा होती है और ऐसे लोग बाह्य आकर्षण से जो है बहुत जल्दी प्रभावित हो सकते हैं। और दूसरी बात, बहुत ज़्यादा मेहनत, बहुत ज़्यादा कठिनाइयों के बाद भी व्यक्ति को अभाव की स्थिति घेरे रहती है, सुख की प्राप्ति नहीं हो पाती है और किसी न किसी विषय में, किसी न किसी चीज़ को लेकर व्यक्ति बहुत ज़्यादा सोचता भी है और चिंता भी करता है और दाम्पत्य जीवन का जो सुख है वो प्रबल रूप से और सुंदर रूप से व्यक्ति को नहीं मिल पाता है। लेकिन यहीं पे नहीं, इसके लिए ये रेखा देखनी भी बहुत ज़रूरी है जो आपकी विवाह रेखा है। इसको एक रेखा यहाँ से का, जाके काट रही है, आप देख रहे होंगे एक रेखा यहाँ से जाके इस रेखा को काट रही है, इसको ठीक नहीं माना जाता है। अगर विवाह रेखा को इस प्रकार कोई रेखा काट दे तो उस व्यक्ति का वैवाहिक जीवन परेशानियों से भरा होता है। दूसरी बात, यहाँ पे अगर आप शानदार तरीके से देखें, ये यहाँ पे जो है दो मुखी हो रही है। अगर ये रेखा इस तरह से दो मुखी हो जाए, दो मुँह लिए हुए हो, तो उस व्यक्ति की शादी टूटने का बहुत ज़्यादा भय रहता है। यदि केवल ये दो मुँह लिए हो और यहाँ पे ये पर्वत सुंदर हो या पर्वत सुंदर हो तो व्यक्ति की शादी टूटने का भय नहीं रहता। लेकिन यहाँ पे एक और चीज़ दिखाई दे रही है, यहाँ पे आपकी जो हृदय रेखा है वो कहीं ना कहीं मंगल का उसमें बहुत ज़्यादा प्रभाव पड़ता हुआ दिख रहा है और यहाँ से भी पड़ रहा है। ऐसे में दाम्पत्य जीवन कभी अच्छा नहीं रह सकता है। इसका उपाय तो दूंगा, विधिवत तरीके से कर लेना। तीन महीने तक उपाय करने के बाद अगर कोई रिजल्ट निकल सकता है तो आगे आपका दाम्पत्य जीवन बहुत सुंदर रहने वाला है। नहीं तो ज़्यादातर मामला इस तरह से लग रहा है कि जो वर्तमान में आपका दाम्पत्य जीवन चल रहा है वो बहुत ज़्यादा चलना, बहुत आगे तक चलना बड़ा मुश्किल यहाँ पे दिखाई दे रहा है।
उसे बोलना नहीं चाहिए, लेकिन जो सच है वो जो हथेली में दिख रहा है वो बोलना भी ज़रा अच्छा लगता है। वैसे मैं पूरा तरह से जो है आपको उपाय देने की कोशिश करूँगा और आप करने की कोशिश करें तो काफ़ी अच्छा आपके लिए रहेगा। एक चीज़ और यहाँ पे दिखाई दे रही है, आपका जो सूर्य का पर्वत है यहाँ पे भी बहुत सारी रेखाएं जो है एक ग्रिल बनाते हुए दिखाई दे रही है और सूर्य पर्वत पे ग्रिल अच्छा नहीं होता है। ये जीवन में सफलता के स्तर को घटाता है और दर्शाता है कि जो व्यक्ति की छवि है, जो व्यक्ति की प्रतिष्ठा है, उसमें जो है ये कमी लाता है और ऐसा व्यक्ति दुर्भाग्य का भी शिकार हो सकता है। और जितनी मेहनत कर रहे होंगे, जितना परिश्रम आप कर रहे होंगे, आपकी मेहनत का, आपके परिश्रम का वर्तमान समय में पूरा क्रेडिट, पूरा श्रेय नहीं मिलता हुआ यहाँ पे दिख रहा है। काम बनते बनते रह जाते हैं या रास्ता नहीं मिल पाता है, ऐसे ये कहते हैं। चाहे नौकरी कर रहे हो, चाहे आप व्यवसाय कर रहे हो, विस्तार होने की संभावना बहुत कम यहाँ पे नज़र आ रही है। लेकिन अब इसके लिए भाग्य रेखा को देखना भी बहुत ज़रूरी है। देखिएगा, आपकी भाग्य की लकीर इस तरह से टूटती जाती हुई और शनि पर्वत पे जा रही है और शनि पर्वत पे एक रेखा सीधा सीधा इसको काट रही है और शनि पर्वत जो है शनि बकरी अवस्था में आ रहे हैं। देखिएगा, जब भी शनि बकरी अवस्था में आते हैं तो सबसे पहला और सबसे मुख्य काम करते हैं कि व्यक्ति के रोजगार को छीनने का ये काम करते हैं। लेकिन भाग्य रेखा को अगर अचानक भाग्य स्थान पे काट जाए तो व्यक्ति स्वयं के गलत निर्णयों से अपने विकास को अवरुद्ध कर सकता है, भावना के वशीभूत होकर के। तो शनि का मैं उपाय दूंगा, करने की आपको कोशिश करना है। वहीं देखो, वर्तमान समय में काफ़ी सारी राहु रेखाएं जो है आपकी हथेली में करियर की धन की रेखा को काटते हुए नजर आ रही है और यहाँ पे पूर्ण रूपेण जो है कट बनाता हुआ नजर आ रहा है। आपका राहु वर्तमान समय में नेगेटिव स्थिति में है। और देखिएगा, जब मंगल की स्थिति हो, शनि की स्थिति हो, सूर्य जो है अपुष्ट अवस्था में हो और आपके जीवन में जो है नेगेटिव ऊर्जा बुरी तरह से घर कर गई हो और राहु नेगेटिव स्थिति में आ जाए तो निश्चित ही व्यक्ति के जीवन में कर्जा निश्चित तौर पे हो जाता है और बड़ा परेशान करने वाला ये कर्जा होता है। लेकिन भाग्य रेखा हम देखने की कोशिश कर रहे हैं। भाग्य रेखा अगर हम देखें तो आपकी जो भाग्य की लकीर है, ये भाग्य की लकीर आपकी चंद्रमा से निकल करके शनि पर्वत तक जा रही है। और जब भी भाग्य की लकीर चंद्रमा से निकल करके शनि पर्वत की ओर जाती है तो ये रेखा बहुत ज़्यादा मेहनत कराती है, तब जाके बयालीस से लेके पैंतालीसवें वर्ष के बीच में भाग्योदय कराती है और पैंतालीस वर्ष के आसपास व्यक्ति का भाग्योदय हो जाता है। लेकिन आपकी हथेली में लगातार राहु की रेखाएं काट रही हैं और अड़तालीस से ऊपर जो है ठीक दिखाई दे रही है और उसके बाद अट्ठावनवें वर्ष में फिर जो है एक राहु की रेखा इसको काट रही है। देखिएगा जो अड़तालीसवां वर्ष है उस वर्ष से आपकी प्रगति यहाँ पे दिखाई दे रही है, लेकिन उसके बाद अट्ठावनवें वर्ष में फिर थोड़ा सा राहु की स्थिति आती हुई दिख रही है। इसके लिए मैं उपाय दूंगा जिससे उसका नेगेटिव प्रभाव आपके जीवन में न पड़े और अड़तालीसवें वर्ष से जो आप प्रगति कर रहे हैं वो निरंतर रूप से करें। अड़तालीसवें वर्ष से आपके पास धन भी आएगा, आपका करियर भी सुंदर चलेगा, आपके जो फैसले हैं वो जीवन के फैसले आप ले चुके होंगे, क्योंकि यहाँ पे निम्न मंगल में भी एक कट का चिन्ह दिखाई दे रहा है और जब निम्न मंगल में कट का चिन्ह दिखाई देता है तो व्यक्ति अपने जीवन काल में एक बार निश्चित तौर पे कोर्ट कचहरी का मामला जो है व्यक्ति के अंदर होता ही होता है, उसका सामना व्यक्ति को करना पड़ता है। इन सब चीज़ का मैं उपाय तो ज़रूर दूंगा, साथ में ये चीज़ ज़रूर कह रहा हूँ कि आपको सफलता की प्राप्ति निश्चित तौर पे होगी, लेकिन अड़तालीसवें वर्ष में यहाँ पे साफ तौर पे दिखाई दे रहा है। दूसरा, अगर हम बात करें आपकी जो जीवन की रेखा है इस तरह से निकल करके चंद्रमा की तरफ दिखाई दे रही है और जब भी जीवन की रेखा चंद्रमा की ओर जाती है तो जीवन में अस्थिरता ज़्यादा रहती है, जीवन में कहीं ना कहीं अगर देखा जाए तो उतार चढ़ाव ज़्यादा रहते हैं। वहीं एक मंगल की रेखा भी यहाँ पे दिखाई दे रही है सुंदर रूप में, ये ठीक मानी जाती है। ऐसे लोगों को दूसरों का सहयोग बहुत अच्छा मिलता है। जब ये रेखा पुष्ट और सुंदर अवस्था में आने बैठ जाएगी तो आपको दूसरों का सहयोग भी बहुत अच्छा मिलने बैठ जाएगा और ईश्वर की भी ऐसे लोगों के ऊपर बहुत अच्छी कृपा होती है। निश्चित ही ईश्वर की बहुत सुंदर कृपा यहाँ पे दिखाई दे रही है। दूसरा, ये लकीर इंगित कर रही है कि आप में बहुत अच्छी प्रतिभा है और तीव्र बुद्धि के आप मालिक हैं। सोचने और समझने की शक्ति निश्चित रूप से विशेष रूप से आप में मौजूद है। जीवन काल में यदि आप कोई एक निर्णय ले लेते हैं तो ऐसा है कि उसे अंत तक निभाने का सामर्थ्य भी आप रखते हैं।
आपका आने वाले समय में जो व्यक्तित्व रहेगा अच्छा खासा प्रभावशाली रहने वाला है। और इस रेखा के कारण जब ये रेखा पुष्ट और सुंदर अवस्था में होती है तो कहीं ना कहीं जो है मंगल जो है भूमि से संबंधित वस्तुओं में फायदा देता है। तो निश्चित रूप से प्रॉपर्टी की भी अच्छे योग यहाँ पे बनते हुए अड़तालीसवें वर्ष में, अड़तालीस से चौवनवें वर्ष के बीच में अच्छे खासे रूप में दिखाई दे रहे हैं और निश्चित तौर पे आपको अचल संपत्ति का लाभ मिलेगा। वहीं आपका अंगूठा देखे तो लचीला अंगूठा है, परिस्थिति के अनुसार ढलने वाला व्यक्तित्व है। आपका पहला पौर बता रहा है कि इच्छा शक्तियाँ बहुत सुंदर है। दूसरा पौर बता रहा है कि आपकी जो तर्क शक्ति है वो भी बेहतरीन है और अपनी बात लॉजिकल तरीके से लोगों को समझा सकते हैं। एक बेहतरीन जो है चिन्ह यहाँ पे बन रहा है, यव का चिन्ह। आपको अपनी कमाई हुई पैसों से अपने घर का सुख निश्चित रूप से प्राप्त होगा। किसी कारणवश अपने कमाए हुए पैसों से अपने घर का सुख नहीं प्राप्त हुआ तो या तो पैतृक संपत्ति प्राप्त होगी या किसी के सहयोग से जो है घर की प्राप्ति निश्चित तौर पे होती हुई यहाँ पे दिखाई दे रही है। दूसरा, भावुक किस्म के व्यक्तित्व आपका यहाँ पे दिख रहा है, तहजीब पसंद व्यक्तित्व आपका दिख रहा है। और देखिएगा भले ही ये दोषयुक्त है आपका शुक्र, लेकिन सुंदर आभा लिए हुए है और देखा जाए तो पुष्टतम अवस्था में है। और देखिएगा जब भी शुक्र इस तरह से सुंदर आभा लिए हुए होता है, पुष्टतम स्थिति में होता है, तो व्यक्ति का जो चेहरा होता है वो भी बड़ा सुंदर होता है, तेजोमय होता है और सुंदरता आकर्षण व्यक्ति के अंदर विद्यमान होता है और ऐसा व्यक्ति हर परिस्थिति को झेलने की क्षमता भी रखता है। ये गुण आप में निश्चित तौर पे दिखाई दे रहे हैं। वहीं अगर हम बात करें, यहाँ से निकलकर एक रेखा गुरु से युक्ति बना रही है। आप में अच्छी राइटिंग स्किल्स के साथ साथ निश्चित रूप से लीडरशिप के गुण भी बहुत अच्छी मात्रा में यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं। आपका जो है बृहस्पति जी को देखा जाए तो प्रबल और सुंदर अवस्था में देखिएगा, आप चाहे अपना व्यवसाय करें चाहे नौकरी करें, शिक्षा के क्षेत्र में, इंजीनियरिंग के क्षेत्र में, चिकित्सा के क्षेत्र में और मैनेजमेंट के क्षेत्र में कोई भी आप काम करेंगे तो निश्चित रूप से आने वाले समय में आप कामयाब होंगे। ये निश्चित है, क्योंकि आपका बृहस्पति आपको जो है बहुत सुंदर यहाँ पे मौका देता हुआ दिखाई दे रहा। दूसरा, एक से ज़्यादा रेखाएं यहाँ पे इस तरह से दौड़ती हुई दिख रही हैं जो प्रोग्रेस लाइनें हैं। एक तो एक से ज़्यादा स्रोतों से आपको अपने जीवन काल में जो है फायदा होगा आने वाले अड़तालीसवें वर्ष से। दूसरा, यहाँ पे एक वर्ग का चिन्ह भी सुंदर रूप में दिखाई दे रहा है और जब भी बृहस्पति पे वर्ग का चिन्ह बनता है तो ऐसे व्यक्ति के अंदर टीचिंग की अच्छी खासी क्षमता होते हैं अपने जो है क्षेत्र में, और कुशल प्रशासक के गुण होते हैं। और ऐसा व्यक्ति यदि गरीब परिवार में भी जन्म ले तो भी अपनी मेहनत और अपनी लगन के कारण जो है समाज में उच्च स्थान प्राप्त करता है और उच्च पद की प्राप्ति करता है। ये निश्चित रूप से आपकी हथेली में दिखाई दे रहा है। वहीं आपकी मस्त हृदय रेखा यहाँ से मंगल के क्षेत्र से होती हुई दिखाई दे रही है। थोड़ा सा मंगल का ज़्यादा प्रभाव पड़ रहा है। आदर्शवादी जीवन तो रहेगा, तीव्र बुद्धि के तो रहेंगे, लेकिन कहीं ना कहीं दाम्पत्य जीवन में इसका बुरा प्रभाव पड़ रहा है। मस्तिष्क रेखा इस तरह से जारी है, चंद्रमा की ओर जारी है। चंद्रमा क्रिएटिव बनाता है व्यक्ति को, लेकिन वर्तमान समय में मंगल आपका जो है अपुष्ट अवस्था में है, तो ये कहीं ना कहीं चिंतातुर स्वभाव को बनाई हुई है। यहाँ पे जो है इस तरह से एक मनी ट्रायंगल बनता हुआ दिखाई दे रहा है। अड़तालीसवें वर्ष से खर्चों से ज़्यादा आप अर्निंग करेंगे और अच्छा खासा पैसा आप जो है स्टोर करेंगे अपने जीवन काल में, ये निश्चित है आपके यहाँ पे लिखा हुआ। एक रेखा मंगल से लेके इस तरफ जा रही है, लेकिन अभी पूर्ण नहीं हुई है। यदि ये चौवनवें वर्ष में पूर्ण होती है तो कहीं ना कहीं आपको अपने जन्म स्थान से बाहर आप तरक्की करेंगे और विदेश से भी अच्छे खासे धन के योग ये बनाएगी। ये कुबेर रेखा भी होती है, ये धन की रेखा भी होती है और ये रेखा अचानक बहुत बड़ी तरक्की व्यक्ति को देती है जब ये पुष्ट और सुंदर और निर्दोष तरीके से जो है सूर्य पर्वत पे जाती है। तो आपका शनि वर्तमान समय में बकरी अवस्था में है, कहीं ना कहीं खुशियों में कमी देता हुआ दिखाई दे रहा है। नौकरी हो या व्यवसाय में अड़चनों का सामना आपको करना पड़ रहा है। लेकिन अगर हम यहाँ पे देखते हैं कि आपकी हथेली में कनिष्ठा अच्छी खासी लंबी स्थिति में दिखाई दे रही है और सूर्य के पहले पूर्व से ऊपर पार करते हुए दिख रही है, इस अवस्था में अत्यंत श्रेष्ठ अवस्था ये होती है। कनिष्ठा उंगली अगर इस तरह से लंबी हो तो निश्चित तौर पे व्यापारी होता है व्यक्ति, अधिकारी होता है। कुल मिलाकर अगर बात करें उच्च वर्ग का व्यक्तित्व आपका रहने वाला है। अड़तालीसवें वर्ष से श्रेष्ठ और सफल व्यक्तित्व आपका रहने वाला है। वहीं आपकी अनामिका देखी जाए, ये भी अच्छी खासी लंबी है और आपकी इंडेक्स फिंगर से लंबी दिखाई दे रही है, बहुत सुंदर है ये भी।
ऐसा व्यक्ति यशस्वी होता है। आप निश्चित ही यशस्वी होंगे। समाज में मान और प्रतिष्ठा रहेगी, यश पाने वाले होंगे। सफलतम व्यक्तित्व आपका रहने वाला है, ये आपकी उंगली जो है यहाँ पे इंगित कर रही है। और हिम्मती स्वभाव आपका रहेगा ये निश्चित तौर पे। वहीं मरकरी का मा-, माउंट भी आपका बहुत सुंदर है और दो तीन रेखाएं इस तरह से दौड़ रही है। सबसे पहला इस तरह से अगर रेखाएं दौड़ती है तो व्यक्ति के अंदर सेवा भाव भी रहता है, व्यापारिक बुद्धि भी ये देती है और कहीं ना कहीं व्यक्ति एक से ज़्यादा भाषाओं का ज्ञाता रहता है। दूसरी बात, अगर मरकरी इस तरह से पुष्ट और सुंदर होता है तो कम्युनिकेशन स्किल्स बहुत सुंदर होते हैं। जिस काम में हाथ डालेंगे अड़तालीस से चौवनवें वर्ष के बीच में, उसमें पूर्ण रूप से सफलता अर्जित करेंगे और हर तरह की परिस्थितियों को भली भांति समझने वाले व्यक्तित्व आपका है। योजना बनाकर चलेंगे, तीव्र मस्तिष्क के स्वामी होंगे, जो भी कार्य प्रारंभ करेंगे उसे पूरा अवश्य करेंगे, आपका बुध बता रहा है। आपकी हथेली में बुध सुंदर और सही रूप से विकसित अवस्था में दिखाई पड़ रहा है। आप मनोवैज्ञानिक के क्षेत्र में माहिर होंगे। सामने वाले व्यक्ति को किस तरह से प्रभावित करना है ये आप अच्छी तरह से जानती हैं। और ऐसे जो लोग होते हैं, चाहे वो महिला हो या पुरुष हो, व्यापारिक कार्यों में विशेष सफलता प्राप्त करते हैं और भौतिक सुख सुविधाएं भी बुध आपको अच्छा दे रहा है, व्यक्तित्व भी अच्छा दे रहा है और साथ साथ में सुंदरता भी जो है बहुत अच्छा यहाँ पे देता हुआ दिखाई दे रहा है। ऊपरी मंगल थोड़ा सा लकीरें यहाँ पे इस तरह से है, थोड़ा कोर्ट कचहरी का मामला बनाता हुआ यहाँ पे दिख रहा है, लेकिन साहस पराक्रम बहुत अच्छा रहने वाला है। लेकिन आपका चंद्र का जो पर्वत है, जो मन का मालिक है, उसमें कई रेखाएं एक दूसरे को काटती हुई है। इसमें कोई चिन्ह भी बन रहा हो तो इसका कोई महत्व नहीं है। इमोशनली बहुत परेशान हो जाते होंगे। चंद्रमा कमजोर होने से मन अच्छा नहीं रह सकता है। मन से सीधा जुड़ा हुआ है हमारा डाइजेस्टिव सिस्टम, इसीलिए अगर मन सही नहीं होगा तो पेट भी कभी कभार सही नहीं रह सकता है। और चंद्रमा इस तरह से नेगेटिव हो तो जातक को जो है माँ का सुख भी प्राप्त नहीं हो पाता है। चंद्रमा के खराब होने से नींद आने में दिक्कत आनी बैठ जाती है और मानसिक परेशानियाँ बढ़ जाती है। व्यक्ति बहुत ज़्यादा चिंतातुर हो जाता है, हर समय कुछ ना कुछ सोचता रहता है, कुछ ना कुछ चिंता करता रहता है और मानसिक परेशानी बढ़ जाती है और न तो विकास कर पाता है, न तरक्की कर पाता है और न तो जो है सुख की प्राप्ति कर पाता है।
मैं आपकी हथेली में सभी चीज़ों का एक उपाय दूंगा, उसको विधिवत तरीके से करने की कोशिश करिएगा। बहुत सुंदर जो है अड़तालीसवें से लेके चौवनवें वर्ष का आपका गोल्डन टाइम यहाँ पे दिखाई दे रहा है। इस वीडियो में बस इतना ही। एक नई वीडियो के साथ पुनः उपस्थित होऊंगा, तब तक के लिए नमस्कार।